मंगलवार 11 मई मुख्य चिकित्सा अधिकारी कार्यालय द्वारा जारी की गई मेडिकल बुलेटिन के अनुसार 15 मरीजों की कोविड जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। जिले में अब तक कुल तीन हज़ार आठ सौ चौरानवे कोविड रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है। एपिडेमियोलॉजिस्ट डॉक्टर योगेश शर्मा ने बताया कि जिले में कुल दो सौ अड़सठ एक्टिव केस हैं, जिनमें से एक सौ चौरानवे होम आइसोलेशन में इलाज करा रहे हैं। वहीं उनसत्तर मरीजों का कोविड केयर सेंटर के आइसोलेशन वार्ड में इलाज किया जा रहा है। पिछले 24 घंटों में 10 मरीजों को हॉस्पिटल से ठीक होने पर डिस्चार्ज किया गया है। वहीं एक व्यक्ति की मौत हुई है। 531 लोगों के सैंपल कोरोना जांच के लिए लिए गए हैं। Harsh Upadhyay, news first, Khandwa.